नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से मेरे यूट्यूब चैनल पर आप सबका स्वागत है। तो कल के वीडियो में हमने डिस्कस किया था SAU के प्रिपरेशन के बारे में। आज के वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं कि Jamia Millia Islamia में जो MA Political Science के स्टूडेंट्स हैं वह और कौन-कौन से पेपर के लिए ऑप्ट कर सकते हैं और सबके प्रोज और कॉन्स क्या-क्या हैं, एग्जाम पैटर्न क्या है और कैसे तैयारी करना है, सभी चीज़ों के बारे में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। तो सबसे पहले तो अगर आपको इंसाइट लेना होगा तो आप हमारे वेबसाइट पर जा सकते हैं, PADHO TO AISE exams पर या PADHO TO AISE पर। इसमें मैंने SAU के लिए आपको फ्री मटेरियल प्रोवाइड किया है, जामिया के लिए भी कोशिश करूंगा। ये हमारे Jamia Millia Islamia के 2023 के टॉपर्स हैं, हमारे पेड बैच के स्टूडेंट्स थे, तो आप इनसे कुछ इंसाइट्स ले सकते हैं। अगर आप SAU वाले लेक्चर को देखना चाहते हैं तो आप इसको भी देख सकते हैं। SAU के हमारे पिछले साल के 2-3 स्टूडेंट सिलेक्टेड थे, आप उनके भी you know like देख सकते हैं कि उनका क्या स्ट्रैटेजी रहा था। तो मेनली तो वो बोलेंगे कि मेरे नोट्स से क्वेश्चन आया था Jamia Millia Islamia में, क्योंकि नोट्स से ही आया था। चलिए आगे हम लोग चलते हैं। आप टेंशन मत लीजिए, अगर आप हमारे बैच के स्टूडेंट्स नहीं भी हैं तो भी आप ठीक से प्रिपरेशन कर लेंगे। मैं आपको बताने वाला हूँ कैसे हमें करना है। ओके, तो सबसे पहले हम लोग politicalscience के बारे में बात करेंगे, इनके एग्जाम पैटर्न्स के बारे में बात करेंगे और उसके बाद हम लोग बात करेंगे कि हमें स्ट्रैटेजी क्या रखना है और हमें करंट अफेयर्स कहाँ से करना है, कौन से यूट्यूब चैनल को फॉलो करना है। ओके, तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं MA Political Science। तो MA Political Science काफ़ी पॉपुलर कोर्स है और मेरे जितने भी स्टूडेंट लास्ट ईयर सेलेक्ट हुए थे वह सभी MA Political Science में ही थे, क्योंकि मैं MA Political Science एक कन्वेंशनल कोर्स है, मैं इसी को आपको लेने को सजेस्ट करता हूँ और बाकी कोर्सेज को मैं सजेस्ट नहीं करता। तो इसमें आपको 100 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जो है देखने को मिलेगा। तो ये बार-बार ये क्वेरी आ रहा था कि इसमें सब जो है सब्जेक्टिव पेपर होगा कि नहीं होगा। तो भाई देखिए, MA Political Science में अगर आप एंट्रेंस देंगे जामिया में तो कोई भी सब्जेक्टिव क्वेश्चन नहीं आएगा, 100 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आएगा। ओके, टोटल 40 सीट्स है, इसीलिए थोड़ा सा कंपटीशन ज़्यादा आपको देखने को मिलेगा। प्लस में आपको टाइम कितना दिया जाएगा पेपर के लिए, तो 1.5 घंटे का टाइम मिलेगा, 1 and 5 hour would be given to you. उसके बाद अगर आप टेस्ट सेंटर की बात करें तो जामिया का टेस्ट सेंटर जो है सिर्फ दिल्ली में होता है। अगर आप जामिया का फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं then आपको दिल्ली जाना पड़ेगा इसके एग्जाम को अटेम्प्ट करने के लिए। अब यहाँ पे Jamia Millia Islamia ने एक्सप्लिसिटली कोई सिलेबस को मेंशन नहीं कर रखा। बीए का जितना सीबीसीएस का सिलेबस है आपको वही फॉलो करना है। मेनली जो CUET PG का सिलेबस है आपको वही फॉलो करना है। CUET PG के सिलेबस में पॉलिटिकल थ्योरी में आपने जितना पढ़ रखा है, आपने कहीं से पढ़ रखा होगा, कहीं से नोट्स बना रखा होगा, आपको उसको आपको रिवाइज करना है बार बार। तो मेनली आपको पॉलिटिकल थ्योरी करना है। पॉलिटिकल थ्योरी के बाद आपको वेस्टर्न पॉलिटिकल थॉट कर लेना है। जितने भी थिंकर आपने CUET PG syllabus में किया होगा बस उसको आप बार बार रिवाइज कीजिए। ओके, आपने कहीं से तो पढ़ ही रखा होगा। उसके बाद कॉम्पेरेटिव पॉलिटिक्स रिवाइज कर लीजिए। पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन से ज़्यादा क्वेश्चन नहीं आएंगे तो आप उसको स्किप कर सकते हैं।
करंट अफेयर्स कहाँ से करना है, तो करंट अफेयर्स के लिए मैं तीन चार वीडियो आपको बताऊंगा at the end of this lecture. Okay, तो इस तरह से politicalscience का आपका पैटर्न है। दूसरी तरफ अगर हम जाएं international relation and area study में, मैं आगे ये भी बताऊंगा कि मैं ये जो पेपर्स हैं अनकन्वेंशनल पेपर, ये लेने को क्यों मना करता हूँ। इंटरनेशनल रिलेशन एरिया स्टडी हो गया, Human Rights का पेपर हो गया, जो आपका वेस्ट एशिया स्टडी वाला पेपर हो गया। तो ये मात्र एक ऐसा पेपर है जो आपके बीए politicalscience के स्टूडेंट हैं जिसमें अटेम्प्ट करेंगे। ये ऑब्जेक्टिव प्लस सब्जेक्टिव दोनों पेपर होता है। इसमें चालीस आपके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन होंगे और साठ नंबर के आपके ऐसे क्वेश्चन होंगे जिसमें आपको लिखना पड़ेगा, आंसर राइटिंग करना पड़ेगा। इसके लिए भी आपको डेढ़ घंटे का टाइम मिलेगा। वही टेस्ट सेंटर जो है वो आपको दिल्ली ही देखने को मिलेगा और टोटल सीट्स इसमें भी फोर्टी ही है, लाइक politicalscience। अब यहाँ इसकी सिलेबस की अगर हम बात करें तो वही आपने जो B A C B C S syllabus में पढ़ा था, इंटरनेशनल रिलेशन के जो थ्योरीज है, मेनली जो SAU का जो सिलेबस है, सौ का सिलेबस है, जिसके बारे में मैंने कल के क्लास में डिस्कस किया था, कल के लेक्चर में, तो उसी को आपको फॉलो करना है। रियलिज्म हो गया, लिबरलिज्म हो गया, क्रिटिकल थ्योरी हो गया, कंस्ट्रक्टिविज्म हो गया। तो ये जो तमाम आपके थ्योरीज हैं, मार्क्सिज्म है, नियो मार्क्सिज्म है, ग्रामसी का जो थ्योरी है उसको आपको देखना है। ओके, तो ये तमाम थ्योरीज आपके आईआर के हो गए। यहाँ पर भी आपको क्वेश्चन वेस्टर्न पॉलिटिकल थॉट और पॉलिटिकल थ्योरी से ऑफकोर्स देखने को मिलेंगे, क्योंकि वो सब चीज़ में इंक्लूडेड रहता है, तो उसको आपको ध्यान में रखना है। करंट अफेयर्स के लिए मैं आपको बता रहा हूँ एट द एंड। अब यहाँ पे हम लोग आगे चलेंगे MA international relation and area, जो आपका वेस्टर्न, जो West Asian Studies है, इस पेपर के बारे में बात करते हैं। तो इसमें भी आपको हंड्रेड क्वेश्चन देखने को मिलेगा, सब ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन होंगे, यहाँ भी कोई सब्जेक्टिव क्वेश्चन आपको देखने को नहीं मिलेगा। इसका भी डेढ़ घंटे का ही आपको टाइम दिया जाएगा हंड्रेड क्वेश्चन अटेम्प्ट करने के लिए। यहाँ जो सीट है ये थर्टी है, फोर्टी नहीं थर्टी है। इसका भी टेस्ट सेंटर आपको दिल्ली में देखने को मिलेगा। इसका सिलेबस आपको क्या करना है, तो बीए politicalscience में जितना भी आपने आईआर थ्योरीज ये सब पढ़ा था, वर्ल्ड वार्स के बारे में पढ़ा था मेनली सेमेस्टर थ्री में डीयू के सिलेबस के अकॉर्डिंग, तो आपको उसको कर लेना है। उसके बाद आपको इंडिया का जो रिलेशन है वेस्ट एशियन कंट्री के साथ उसको देख लेना है, उसमें इसराइल को भी शामिल कर लेना है। तो जो वेस्ट एशियन कंट्री है जिसको मिडिल ईस्ट हम लोग कहते हैं, ओके, तो मिडिल ईस्ट तो वो आपका अमेरिकन पॉइंट ऑफ व्यू हुआ, अमेरिकन पॉइंट ऑफ व्यू से ये जो इलाका है मिडिल ईस्ट है, हमारे लिए तो ये वेस्ट एशिया हो गया। तो वेस्ट एशिया के जितने भी कंट्री हैं, ईरान है, इराक है, सऊदी अरेबिया है, जॉर्डन है, इसराइल को भी आपको इसमें इंक्लूड कर लेना है, आपको इजिप्ट को भी इनफैक्ट इंक्लूड कर लेना है। ये जो अरब वर्ल्ड के आपके नेशंस हैं इनके बारे में आपको देख लेना है जो इंडिया के रिलेशन रहे हैं। अब इसके लिए आपको कहाँ से पढ़ना होगा, तो अगर आपके पास विजन आईएएस का बुकलेट होगा तो आप वहाँ से भी पढ़ सकते हैं, या फिर आप यूट्यूब चैनल में अगर इंडिविजुअली भी सर्च करेंगे तो आपको मिल जाएगा। प्लस में अगर आपके पास विजन आईएएस का बुकलेट होगा International Relations का, तो वहाँ पे जितने भी वेस्ट एशियन कंट्री हैं सबके बारे में यूनिक फैक्ट्स होंगे, आपको उसको देख लेना है। लेकिन मैं ये पेपर लेने से मना करता हूँ लोगों को, क्यों मना करता हूँ at the end I am going to tell you, okay, pros and cons of all the papers. अब यहाँ Human Rights और जो ड्यूटीज है ये पेपर आपका है, पेपर का नाम है MA in Human Rights and Duties Education. तो इसमें भी आपके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन ही होंगे, यहाँ भी कोई सब्जेक्टिव क्वेश्चन नहीं होगा। सब्जेक्टिव क्वेश्चन सिर्फ इंटरनेशनल रिलेशन और एरिया स्टडीज में होगा at the end. Okay, time आपका डेढ़ घंटा ही होगा इसमें भी, अप्रॉक्स इसमें 26 के आसपास में सीट्स हैं जामिया में, दिल्ली ही सेंटर होगा। इसमें आपको क्या करना है, तो बीए का सीबीसीएस का तो सिलेबस कर ही लेना है, मतलब जो वेस्टर्न पॉलिटिकल थॉट है आपको वो कर ही लेना है, आपको पॉलिटिकल थ्योरी कंप्लीट कर ही लेना है। तो ये दोनों तो आपको अच्छे से करना है, थोरोली करना है, जो CUET PG का सिलेबस है। आपको आईआर में भी जो CUET PG के जो चार पांच थ्योरीज हैं उसको कर लेना है, रियलिज्म है, लिबरलिज्म है, नियो रियलिज्म, नियो लिबरलिज्म, ये सब आपको डिटेल में कर लेना है, मार्क्सिज्म, नियो मार्क्सिज्म, जो सीबीसीएस सिलेबस में था। ज़्यादा डीप आपको नहीं पूछा जाएगा इसमें, लाइक आपसे कंस्ट्रक्टिविज्म के बारे में, क्रिटिकल थ्योरी के बारे में, जिसको फ्रैंकफर्ट स्कूल भी कहते हैं, कोपनहेगन स्कूल, इनके बारे में नहीं पूछेंगे, तो उतना आपको इसमें लोड नहीं लेना है। प्लस मैं करंट अफेयर्स में बता ही रहा हूँ अभी आपको। प्लस मैं आपको Human Rights पेपर के लिए जो universal declaration of human rights है, आपको उसको सही से जितने भी उसके थर्टी आर्टिकल्स हैं उसको करके जाना है ठीक से। ओके, जैसे दस दिसंबर के दिन हम लोग Human Rights डे जो है सेलिब्रेट करते हैं, ये 1948 में आपका आ गया था ये जो चार्टर था Human Rights का, ये सब जो है तमाम चीज़ें। फिर यूएन का आपका Human Rights काउंसिल है, तो Human Rights काउंसिल ये 2006 के आसपास में आया था, तो उसके बारे में कितने मेंबर्स होते हैं इसका पूरा का पूरा आपको डिटेल कर लेना होगा। उसके बाद इंटरनेशनल बिल ऑफ राइट्स हम जिसे कहते हैं, जिसमें आपने अगर सेमेस्टर फाइव में Human Rights का पेपर लिया होगा डीएससी पेपर के तौर पर, तो आपको पता होगा कि इंटरनेशनल बिल ऑफ राइट्स क्या होता है। तो उसमें आपका universal declaration of human rights आता है 1948 वाला। फिर 1966 में आपके दो और कोवेनेंट्स हुए थे, दो और चार्टर हुए थे। ओके, तो उसको भी आपको देख लेना है। एक तो आपका सिविल पॉलिटिकल राइट्स के बारे में बात करता था और एक आपका you know like socio economic rights और कल्चरल राइट्स के बारे में बात करता था। 1966 में ही ये दोनों कोवेनेंट पास हुए थे यूएन से। तो ये तीनों को मिला के इंटरनेशनल बिल ऑफ राइट्स जो है कहते हैं। फिर थ्री जनरेशन ऑफ राइट्स को भी आपको पढ़ लेना है, जो कैरल वैसाक नाम का जो आपका चेक रिपब्लिक का you know like jurist था, उसने थ्री जनरेशन ऑफ राइट्स के बारे में बात किया है, किसको ब्लू राइट कहते हैं, किसको you know like green right कहते हैं, किसको रेड राइट्स कहते हैं, ये तमाम चीज़ें अगर आपने वो डीएससी पेपर लिया होगा तो वहां से आपने इस चीज़ को समझा होगा। फिर हमारे कंट्री में आप फिर देखिए बहुत सारे आपके कन्वेंशंस हुए हैं, जैसे वीमेन से जो डिस्क्रिमिनेशन होता है उसको एलिमिनेट करने के लिए आपका इंटरनेशनल कन्वेंशन साइन हुआ है, डिसेबिलिटी के लिए 2006 में साइन हुआ है। तो जो जितने कन्वेंशन है ना Human Rights के, इसको आपको कर लेना है, जेनेवा कन्वेंशन कर लेना है। उसके बाद इंडिया में अगर हम आ जाएं तो नेशनल Human Rights जो कमीशन है उसके बारे में आपको कर लेना है, और स्टेट Human Rights कमीशन के बारे में भी आपको कर लेना है, उसका कंपोजिशन क्या होता है, ये तमाम चीज़ें।
फिर जितने भी आपके कमीशंस हैं जो स्पेशल ग्रुप्स के लिए बनाए गए हैं, जो वल्नरेबल ग्रुप्स हैं हमारे सोसाइटी में, जैसे माइनॉरिटी के लिए बनाया गया तो उसका डिटेल, जो वीमेन के लिए आपका नेशनल Human Rights जो है वीमेन कमीशन बनाया गया उसका डिटेल, फिर जो डिसेबल लोग हैं उनके लिए एक पॉलिसी बनाई गई थी 2006 में, आप उसको देख सकते हैं। एसटी और एससी के लिए तो कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी हो गया आपका जो national commission for schedule caste and schedule tribe है, इसके बारे में आपको आर्टिकल 338 में देखने को मिलेगा। यहाँ पे आपको national commission of schedule caste के बारे में लिखा हुआ है। फिर उसके बाद बाइफर्केट कर दिया गया था इसको एटी नाइन्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट से, तो 338 ए से आपका national commission for schedule tribe को बना दिया गया था। और फिर अभी हालिया दिनों में अगर आप देखिएगा तो कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस प्रोवाइड कर दिया गया national commission so backward classes वाले हैं उनको, इसको 338 बी आर्टिकल में जोड़ दिया गया और ये 102nd कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट से इसको जो है कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी का रूप दे दिया गया। तो ये तमाम जो आपके you know commissions हैं उसके बारे में आपको देख लेना है और करंट अफेयर्स आपको कर लेना है। अब करंट अफेयर्स आप कहाँ से करेंगे, तो करंट अफेयर्स के लिए मैं आपको बता देता हूँ, ये क्रेजी जी के ट्रिक्स नाम का एक यूट्यूब चैनल है, तो यहीं से मैंने you know like अभी मैंने एक एग्जाम में अपीयर किया था अपने स्टेट पीसीएस में, तो मैंने यहीं से करंट अफेयर्स को है काफ़ी थोरोली कवर किया था, ठीक ठाक you know like इसमें से क्वेश्चन आया भी था, तो आप यहीं से इसको कर सकते हैं। तो पहले तो 2023 का पूरा का पूरा करंट अफेयर्स कर लीजिएगा। जामिया के politicalscience पेपर में सबसे ज़्यादा जो इंपॉर्टेंट आपका करंट अफेयर्स का सेक्शन है वो नोबेल प्राइज से है। नोबेल प्राइज वाला आपको करके जाना है। जो आपका ऑस्कर अवार्ड होता है वो कर लेना है। फिर सरस्वती सम्मान दिया जाता है, फिर साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया जाता है, फिर आ, फिर रमन मैग्सेसे अवार्ड दिया जाता है। तो ये सब जितने अवार्ड्स हैं उसको आपको करके जाना है, तो ये आप कर लीजिएगा 2023। जितने भी स्पोर्ट्स से क्वेश्चन आए होंगे ना, स्पोर्ट्स से उतना डीप में आपको क्वेश्चन नहीं पूछेगा, तो स्पोर्ट्स वाला आप छोड़ सकते हैं कि शूटिंग में कितना मेडल जीता और ये क्या हुआ, ये सब इतना नहीं पूछा जाता। हाँ, जितना भी आपका टेनिस वाला, जैसे वेल विंबलडन होता है, यूएस ओपन होता है, ऑस्ट्रेलियन ओपन होता है, फ्रेंच ओपन होता है, तो इसको करके जाइएगा कि विमेन सिंगल्स में और मेन सिंगल्स में कौन कौन जीता, राइट। तो मोस्टली तो तीन तो जो है, जो नोवाक जोकोविच है वही जीत रखा है, राइट, तो उसको भी याद करने में प्रॉब्लम नहीं होगा, तो उसको कर लीजिएगा। उसके बाद जनवरी से लेके मार्च तक का जो आपका ये you know एक एक वीडियो का जो कंपाइलेशन है 2024 का करंट अफेयर्स का, इसको भी कर लीजिएगा। तो ये लगभग पाँच घंटे का हो गया, ये लगभग एक घंटे का हो गया, मतलब दस घंटा आप इधर लेकर चलिए, ओके। और न्यू अपॉइंटमेंट्स जो हुआ है, जो अपॉइंटमेंट्स हुआ है 2023 में, ओके, उसको एक बार देख कर जाइएगा न्यू अपॉइंटमेंट्स को। और जो एनसीएससी का चेयरमैन है, Human Rights कमीशन का चेयरमैन है, जो लोकपाल है अभी के टाइम में, ये देख लीजिएगा एक बार, ओके। और महत जो महत्वपूर्ण नियुक्तियां हैं, जो लेटेस्ट you know appointments है, उसको भी देख लीजिएगा जो कि 2024 में हुआ है।
और बहुत फेमस चीज़ है जो politicalscience से रिलेटेड। अब आपसे ये नहीं पूछेगा कि झारखंड का अभी तत्काल में रिसेंटली कौन नियुक्त किया गया चीफ मिनिस्टर, ओके, जो कि चंपई सोरेन है, तो ये क्वेश्चन आपसे नहीं पूछा जाएगा। तो थोड़ा पॉलिटिकल होकर चीज़ों को देखिएगा, क्योंकि थर्टी परसेंट चीज़ें ही काम की हैं, बाकी सेवेंटी परसेंट आपको ओमिट कर देना है। तो वो भी एक आर्ट होता है, क्या छोड़ना है, राइट, वरना सब पढ़ने बैठ जाइएगा तो हो गया काम फिर अपना। तो इस तरह से आपको इसको करना है। अब यहाँ पे हम आ जाते हैं कि यहाँ पे मैं आपको बोलूँगा कि MA Political Science के लिए ही ऑप्ट कीजिए। देखिए मैं बता रहा हूँ आपको, क्योंकि नॉन वोकेशनल कोर्स में प्रॉब्लम क्या है, जैसे आपने एमए हिस्ट्री किया या ज्योग्राफी किया, politicalscience किया, आप कुछ भी करें, आपको एक अपॉर्चुनिटी है आगे रिसर्च में और टीचिंग जॉब्स में, और बाकी आपको इधर अपॉर्चुनिटी नहीं है। आपने जैसे ही बीए politicalscience लिया या आपने आर्ट्स लिया, आपने अपने अपॉर्चुनिटी को वहीं कम कर दिया। तो इसीलिए पहली बात तो मास्टर्स जरूर करना है, ऐसा तो दिमाग में सोचिएगा नहीं कि मास्टर्स करेंगे ही नहीं, सीधे आईएएस बन जाएंगे। अब इसके बारे में हम ज़्यादा इस वीडियो में डिस्कस नहीं करेंगे, ओके। तो मास्टर्स तो कीजिएगा, और मास्टर्स कीजिएगा कन्वेंशनल कोर्स से। अब बहुत लोग हमको फ़ोन करके पूछते हैं हमारे बैच के स्टूडेंट्स कि टिस जो है वहाँ मुंबई में ये सोशल वर्क वाला कोर्स करा रहा है, इसमें मास्टर्स कर लें क्या, या कोई वीमेन वाला करके कोर्स है दिल्ली के किसी अंबेडकर यूनिवर्सिटी में, मुझे तो इसका आइडिया भी नहीं है क्योंकि मैं इन सबसे बहुत दूर रहता हूँ और अपने स्टूडेंट्स को भी दूर रहने के लिए कहता हूँ। अगर आपको ऐसा ख्याल आएगा ना तो जाके मतलब पानी से छींटा मार के आइएगा आंख मुंह में, you know like you just have to go and you have to wash your face, right. ये जरूर करना है आपको। क्या ये बकवास आइडिया आप कहाँ से सुन लेते हैं, हमको समझ में नहीं आता है। आप अगर वो सब कोर्सेज करते हैं तो आपका डिग्री कागज का टुकड़ा बन जाएगा, उसको फाड़ के कहीं फेंक दीजिएगा फिर उसके बाद और कुछ नहीं आप उसका कर सकते हैं। मैंने देखा बहुत लोग टिस से पीएचडी कर करके कर करके मारे फिर रहे हैं, अभी जेएसएससी और एसएससी का तैयारी कर रहे हैं। तो भाई आप मास्टर्स जब कर रहे हैं ना तो आपका लिमिटेड स्कोप है, आप पीएचडी कर सकते हैं, आप प्रोफेसर बन सकते हैं। प्रोफेसर बनने के लिए पीएचडी इंपॉर्टेंट नहीं है, आप नेट जेआरएफ दे सकते हैं, ओके। आप नेट क्वालिफाइड हैं तो आप प्रोफेसर के लिए एलिजिबल हो जाते हैं। पहले पीएचडी जो था वो इंपॉर्टेंट था, लेकिन पीएचडी वाले जो, जो आपका जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया था उसको जो है ख़त्म कर दिया है, जो यूजीसी है, ओके। तो यहाँ पर मेनली आप MA Political Science लीजिएगा या आप कोई भी सब्जेक्ट लीजिएगा, तो आप तो politicalscience का जो पेपर टू होता है नेट का, आप उसमें अप्लाई कर सकते हैं। आप इंटरनेशनल रिलेशन और एरिया स्टडी का एक पेपर कोड होता है नाइन्टी, आप उसमें भी अप्लाई कर सकते हैं। और मैं ऐसे हवा में नहीं बात कर रहा हूँ, मैं तीन बार जेआरएफ क्वालिफाइड हूँ, ओके, तो एक्सपीरियंस पे बता रहा हूँ, ओके। तो अभी मे भी आप लोगों को लगता होगा कि ये टिस वाला कोर्स बहुत बेटर है या और भी कोई कोर्स बहुत बेटर है, तो ये सब चक्कर में नहीं पड़ना है, कन्वेंशनल कोर्स कीजिए। और कन्वेंशनल कोर्स बोले तो MA Political Science ही कन्वेंशनल कोर्स है। ज़्यादा से ज़्यादा मैं you know like आपको इंकरेज करता हूँ SAU में आईआर करने के लिए या जेएनयू का पीआईएसएम कोर्स करने के लिए या कहीं से भी जो सेंट्रल यूनिवर्सिटी वहाँ से आईआर कोर्स करने के लिए। ये भी कोर्स जो है, जो है बेटर है, ये भी जो खराब कोर्स नहीं बोल सकते। जामिया में जो आईआरएएस का कोर्स है क्योंकि इससे भी आप politicalscience के प्रोफेसर बन पाएंगे। ओके, लेकिन आप जैसे ही ये वेस्टर्न स्टडीज़ वाले में आ जाते हैं, आप अपना जो आपका स्कोप कम कर लेते हैं, तो यहाँ फिर बाद में आपको you know like net ये सब में आ, आप दे तो पाएंगे नेट politicalscience में, लेकिन जब रिक्रूटमेंट प्रोसेस होगा तो वहाँ पे you know like आपको प्रेफरेंस नहीं दिया जाएगा। या फिर Human Rights का जो कोर्स है करने के लिए आप कर सकते हैं, लेकिन लिमिटेड स्कोप हो जाएगा। पहले ही हमने जो बीए किया तो लिमिटेड स्कोप हमने अपना बना दिया है, और इसको नहीं लिमिट करना है, थोड़ा अपना स्कोप जो है लार्जर रखना है। अगर आपने MA Political Science किया तो आप Human Rights पढ़ा सकते हैं किसी कॉलेज में, और कभी-कभी जो नोटिफिकेशन आता है you know like जो प्रोफेसर के रिक्रूटमेंट का, उसमें लिखा हुआ है कि MA Political Science चाहिए, Human Rights के बहुत कम नोटिफिकेशंस आते हैं रिक्रूटमेंट के, तो, तो इसीलिए मैं मना करता हूँ। बाकी आपका ज्ञान आप जो आप समझिए, जो आपको बेहतर लगे आप कर सकते हैं। ये मैं अपने एक्सपीरियंस पे बता रहा हूँ, मुझे कोसने की ज़रूरत नहीं है, मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है, आपको जो ठीक लगता है वही कीजिए। मुझे जो समझ में आता है मैंने आपको बता दिया, मैं महाज्ञानी नहीं हूँ, थोड़ा बहुत आता है, अपने एक्सपीरियंस के बेसिस पर मैंने आपको शेयर कर दिया। ओके, तो इस तरह से आपको जामिया का प्रिपरेशन करना है। और जो मेरे बैच के स्टूडेंट्स हैं, अच्छा, और जो पास्ट पेपर्स है जो MA Political Science का, उसको जामिया वाला उसको पूरा का पूरा कर लेना है। मैंने अपने बैच में 2016 से 2023 तक का पेपर करा रखा है, और बाकी भी बहुत सारे यूट्यूब चैनल्स पे भी अवेलेबल है जो हमारे बैच के पार्ट ने, उसको आप ज़रूर कर लेंगे क्योंकि जामिया क्वेश्चंस रिपीट करता है। ओके, जामिया का मैं प्रोज बताऊं आपको कि जामिया में ठीक क्या है, तो ठीक ये है कि अच्छा, एक दो चीज़ और आप जान लीजिए, यहाँ पे हिंदू को कोई रिजर्वेशन नहीं है, ध्यान रखिएगा। अगर आप एक हिंदू एससी हैं, एसटी हैं, ओबीसी हैं, तो आपको जनरल ट्रीट किया जाएगा क्योंकि ये माइनॉरिटी यूनिवर्सिटी है। ओके, तो इसीलिए आपको जनरल कोटा में ही जाना पड़ेगा, भले ही एसटी या एससी हो। हमको नहीं लगता कि मुस्लिम एसटी एससी होते हैं ज़्यादा, राइट। तो अगर इधर देखें तो मुस्लिम्स में रिजर्वेशन में बस जो ओबीसी मुस्लिम्स है उसको रिजर्वेशन मिलता है, कश्मीरी जो लोग होते हैं उनको थोड़ा रिजर्वेशन मिलता है, बाकी ऐसा कुछ रिजर्वेशन नहीं मिलता। कश्मीरी मुस्लिम्स को मिलता है मेनली, राइट। बाकी सभी मुस्लिम्स जो जनरल में आते हैं वो जनरल कैंडिडेट के तौर पर देखे जाते हैं, तो ये भी हमें ध्यान में रखना है। अब आगे हम लोग एक दो चीज़ और बात कर लें जामिया के बारे में। अच्छा, एक बात और, जामिया में हिंदूज के साथ कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं होता, आपका ये मिथ है, क्योंकि आप देखिएगा मेरे जितने भी स्टूडेंट्स हैं मैंने आपको बताया, आ, जैसे अक्षत जो है, अक्षत बजाज हिंदू है, नाजमीन मलिक तो मेरे ख्याल से मुस्लिम है, ईशांत हिंदू हैं, और भी बहुत सारे मेरे जो है हिंदू स्टूडेंट्स पढ़ते हैं। तो ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं है कि आपको कोई डिस्क्रिमिनेशन होगा, तो आप निश्चिंत रहिए उसके लिए। फिर उसके बाद जामिया में जाने का एक फ़ायदा है कि आ, जो यू जो यूपीएससी का you know like coaching है, आप वहाँ फ्री में कर सकते हैं, जो आपका आरसीएस मेरे ख्याल से कराता है, if I am not wrong, right. तो वहाँ कर सकते हैं, लेकिन उसमें भी ध्यान रखिए आप एक वीमेन है तो कर सकते हैं, या अगर आप मुस्लिम हैं तो आप कर सकते हैं, ओके। ऐसे आप नहीं कर सकते, लाइक अगर आप एक हिंदू है तो आप एज अ हिंदू, अगर आप जनरल हिंदू है तो नहीं कर सकते, अगर आप हिंदू है, एसटी है, एससी है तो आप कर सकते हैं। तो ये एक फ़ायदा है। एक और फ़ायदा जो मैं मानता हूँ कि देखिए आपको at the end marks score करना है, मार्क्स इज इंपॉर्टेंट, नॉलेज के साथ साथ नंबर भी इंपॉर्टेंट रहता है। नंबर भी ऐसा नहीं कि खूब नंबर लाना है, ऐसा नहीं सौ परसेंट ला देना है, कम से कम सिक्सटी फाइव से ज़्यादा परसेंट हो तो काफ़ी बेटर है, सिक्सटी से ज़्यादा हो तो वो भी बुरा नहीं है। अगर मैं बात करूँ जेएनयू का, डीयू का, हैदराबाद जो है आपका यूनिवर्सिटी, तो वहाँ पे काफ़ी कम मार्क्स देते हैं, काफ़ी आपका एवरेज मार्किंग होता है और स्कोर करना बड़ा टफ होता है डीयू में। तो मैं अपने पर्सनल एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ, मास्टर्स में मेनली, मैं ग्रेजुएशन की बात नहीं कर रहा, फिर जेएनयू में भी मैं आपको बता रहा हूँ, बहुत लोगों से मेरी बात होते रहती है। तो ये कुल मिला के बात है। अगर आप एक जनरल कैंडिडेट हैं, आपका साठ परसेंट से अगर नीचे आ गया, समझिए कि फिर आपको बाद में प्रोफेसर बनने में बड़ा दिक्कत होगा अगर आपने कोई प्लान भी रखा है तो। जामिया में खास बात यह है कि आपको आराम से on an average eight C G P A दे दिया जाता है, तो ये भी ठीक है, you know like आपको उतना अकेडमिया काइंड का रीडिंग नहीं करना पड़ता, वरना डी यू, जे एन यू, हैदराबाद में बड़ा अकेडमिया काइंड का रीडिंग करना पड़ता है, बड़ा टफ रीडिंग्स होता है, उसको समझना अपने आप में एक बहुत बड़ा चैलेंज होता है। यहाँ पे जेनरिक ही पढ़ाई होती है और सेंट्रल यूनिवर्सिटी भी है, तो ये सब कुछ फ़ायदे हैं इसके। बट इसका ये बात नहीं कि जेएनयू अच्छा नहीं है या डीयू अच्छा नहीं है, अगर आप मेहनत करेंगे तो वहाँ भी आप अच्छे स्कोर कर सकते हैं, बट यहाँ थोड़ा मार्क स्कोर करना थोड़ा आसान होता है अगर हम कंपेयर करें तो। तो ये ठीक है कुल मिला के, राइट। और ऐसा नहीं है कि जो यूपीएससी का जो कोचिंग है प्रोवाइड करते हैं जामिया, या आउटसाइडर्स को नहीं करते, वो भी करते हैं, राइट। तो ये सब कुछ बातें हैं और इस तरह से आपको प्रिपरेशन करना है। I hope आपको समझ में आ गया होगा कुल मिला के। और जो हमारे बैच के स्टूडेंट्स हैं, मैं फिर से बता रहा हूँ, लास्ट ईयर की जो स्ट्रैटेजी थी जो हमारे स्टूडेंट्स ने फॉलो किया था, PADHO TO AISE के नोट्स, थीम वाइज मॉक्स, 2016 से लेकर 2024 तक के क्वेश्चन डिस्कशन जो हमारे द्वारा किए गए हैं, और चुपचाप से करंट अफेयर्स जो मैंने आपको बताया, बस इतना कीजिए, बार बार रिवाइज कीजिए। और जितने भी मुस्लिम कैंडिडेट्स हैं उनको मैं इनकरेज करूंगा थोड़ा मेहनत कीजिए, आपका ज़्यादा चांसेस है, बहुत हाई प्रोबेबिलिटी आपका होगा। ओके, तो बहुत बहुत धन्यवाद आप सबका, आप सबका दिन शुभ हो।